आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question says that Leena said blank but I couldn't understand what she said. So, so यहाँ पे एक सेंटेंस हमें गिवन है जिसमें एक ब्लैंक प्रेजेंट है और उस ब्लैंक को फिल करने के लिए हमारे पास चार ऑप्शन है जिसमें से एक ऑप्शन क्या है, करेक्ट ऑप्शन। तो हम बारी बारी से चारों ऑप्शन को देखेंगे और फिर फाइंड आउट करेंगे कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। सो सेंटेंस है हमारे पास, Leena said blank but I couldn't understand what she said. So, so sentence क्या है? सेंटेंस है Leena said blank but I couldn't understand what she said. So, so यहां पे जो सेकंड पार्ट है वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि लेकिन मैं, मैं कुछ भी नहीं समझ सका जो भी उसने क्या कहा था, जो भी उसने बोला। सो, सो यहां पे, यहां पे अगर वर्ड देखें तो वर्ड क्या है? वर्ड है बट। तो बट के बाद जो यहां पे सिचुएशन आती है वो कैसी सिचुएशन होती है? वो पहली सिचुएशन से अपोजिट होती है। तो यहां पे बात किस चीज की की जा रही है? यहां पे बात की जा रही है कि मैं कुछ भी नहीं समझ पाया। That means Leena ने क्या कहा? लीना ने यहां पे कुछ बोला होगा। सो, सो अगर ऑप्शंस को देखें तो पहला ऑप्शन है समथिंग। तो समथिंग क्या करेक्ट ऑप्शन है क्या? तो यस, समथिंग एकदम करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि Leena said something but I couldn't understand what she said. So Leena ने कुछ कहा लेकिन उसने क्या कहा वो मैं समझ नहीं सका। सो, सो यहां पे समथिंग क्या है? समथिंग यहां पे एकदम करेक्ट वर्ड है। सो ऑप्शन टू है एनीथिंग। तो एनीथिंग क्या हो जाएगा? यहां पे गलत हो जाएगा क्योंकि एनीथिंग अगर हम यहां पे फिल कर रहे हैं तो ये बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं है क्योंकि यहां पे एनीथिंग का मतलब क्या होता है? एनीथिंग का मतलब होता है कोई भी।
कोई भी चीज। तो यहाँ पे बात हो रही है कि उसने क्या बोला, उसने कुछ बोला, डेट मींस यहाँ पे बात पॉजिटिव चीज की हो रही है, और एनीथिंग को अगर हम लेके आएँगे तो एनीथिंग यहाँ पे नेगेटिव चीज को बता रही है, इसलिए ऑप्शन टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे गलत हो जाएगा। ऑप्शन थ्री है नथिंग, तो नथिंग क्या है, गलत है, क्योंकि, क्योंकि हमें कैसा वर्ड चाहिए था, हमें यहाँ पे ऐसा वर्ड चाहिए था जो क्या करे, जो यहाँ पे पॉजिटिव चीज को रिप्रेजेंट करे, और नथिंग क्या कर रहा है, नथिंग यहाँ पे नेगेटिव चीज को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए न, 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 इसलिए नथिंग क्या हो जाएगा, नथिंग यहाँ पे गलत हो जाएगा। नाउ ऑप्शन फोर है समवन, तो समवन भी क्या है, गलत ऑप्शन है, क्योंकि समवन का हम यूज कब करते हैं, समवन का यूज हम किसी व्यक्ति को बताने के लिए करते हैं। सो यहाँ पे हम किसी व्यक्ति को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे समवन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो फाइनल आंसर क्या है, फाइनल आंसर है हमारा option one something. So option one something is the final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।